आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पारा पहले ही चढ़ा हुआ था कि मध्य प्रदेश और राजस्थान में फर्जी वोटर लिस्ट की शिकायत कर कांग्रेस ने पारे को और गर्म कर दिया। कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर शिकायत की थी कि दोनों राज्यों में लाखों बोगस वोटर्स हैं, जिनकी जांच होनी चाहिए। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस को झटका देते हुए इस याचिका को अब खारिज कर दिया है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसके लिए चुनाव आयोग ने तारीखों की घोषणा कर दी। दोनों राज्यों में चुनावी शंखनाद होने के बाद से ही आरोप प्रत्यारोप का दौर तेज है। कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश में लाखों की तादाद में फर्जी मतदाता हैं, जिनके जरिए चुनाव में बीजेपी को फायदा पहुंचाया जाएगा। वहीं इन आरोपों को बीजेपी खारिज कर चुकी है, जबकि चुनाव आयोग ने उल्टा कांग्रेस पर ही ध्यान भटकाने का आरोप लगाया। इस सियासी तकरार के बीच कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, लेकिन अब कोर्ट ने भी कांग्रेस को झटका दिया है। कांग्रेसी नेता कमलनाथ और सचिन पायलट की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। 8 अक्टूबर को कांग्रेसी नेता और चुनाव आयोग की दलीलें सुनने के बाद जस्टिस AK Sikri और जस्टिस अशोक भूषण की बेंच ने फैसला सुरक्षित रख दिया था। दोनों नेताओं ने इन राज्यों में लाखों फर्जी मतदाताओं के होने का आरोप लगाया था। साथ ही उन्होंने मांग की थी कि चुनाव आयोग हर क्षेत्र में 10% बूथों में ईवीएम वीवीपैट का औचक निरीक्षण करे। यहां तक कि कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने कमलनाथ की याचिका पर कहा था कि चुनाव आयोग ने झूठा जवाब दिया है। हम हैरान हैं कि चुनाव आयोग ये कैसे कह सकता है कि हमारे खिलाफ कार्रवाई हो, जबकि चुनाव आयोग ने खुद ही ये लिस्ट दी है। सिब्बल ने कहा कि इस मामले की सीबीआई जांच होनी चाहिए। कांग्रेस की इस याचिका को कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अब कोर्ट के इस फैसले के बाद फिर से राजनीतिक पारा गरमाना तय है। देखना होगा कि कांग्रेस और बीजेपी में क्या सियासी तीर चलते हैं। DB Live की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर टाइप करें DB live, subscribe button को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।